एक समय में दुनिया भर की लोग भारत को सपेरों का देश भी कहा करते थे क्योंकि यहाँ सापों को लेकर तमासत दिखाने की परंपरा रही है जो साइद आज भी कही ने कही मौजूद है मगर फिर भी दुनिया में सबसे ज़्यदा डरावने जीव का नाम लिया जाए तो साप का नाम हर किसी की जिबान पर आहीं जाता है ये जीव जितना डरावना और खतरनाक होता है उतना ही खतरनाक इसकी एटेकिंग स्किल्स होती है एक साप ना सिर्फ अपने अटैक्स में जहर का सातिर तरीके से इस्तमाल करता है बलकि इसके अटैक्स के पिटारों में तेजी से भागना तैरना और अपनी पनी मजबूत पकड़ से सिकार कदम घोट देना जैसे खतरनाक चीजे भी सामिल है आज हम आपके लिए इस वीडियो में सापो के कुछ ऐसे खतरनाक अटैक्स दिखाने वाले हैं जिसे देखकर आपकी रूख काप उठेगी तो चलिए शुरू करते हैं किंग कोबरा जो दुनिया के सबसे जैरिले और लंबे सापो में से एक है जिसके सिर्फ सामने आने से ही आपके सरीर में डर के कारने कमपंसी होने लग जाती है ऐसे में इस साप को सिकार करते वे देखने का नजारा भी काफी खौफनाक होगा ये मॉनिटर लिजार्ट सायद खुदकुसी के इरादे से बैठा हुआ था जो इस खुंखार जहरीले जीव के आने पर भी अपनी जगा से हिला तक नहीं देखिये कैसे कोब्रा इस मॉनिटर लिजार्ट को चारा तरफ से पहले घेर रहा है किंग कोब्रा को देखकर मॉनिटर लिजार्ट हक्का बक्कर हजाता है और अब बिना हिले मरने के आक्टिंग कर रहा है इस उमीद में कि कोब्रा सायद उसे बक्स देगा पर ये कोब्रा सायद बहुत भूखा है उसने मॉनिटर लिजार्ट की गर्दन अपने मुह में ले ली कोबरा के मुह में अपनी गर्दन महसूस करते ही मॉनिटर लिजार्ट को समझा गया कि अगर जान बचानी है तो इस कोबरा से बचकर भागना ही पड़ेगा वो तेजी से गर्दन चुडा कर कोबरा को पार करके उससे बच कर भागने की कोसिस करता है लेकिन इस किंग कोबरा से बचना इतना आसान नहीं कोबरा मॉनिटर लिजार्ट को पीछे से धर दबोसता है इसी देर में उसके मुह से पकड़कर लिजार्ट को निगलने लगता है मॉनिटर लिजार्ट बेहद आसानी से कोब्रा का सिकार बन जाता है ये दिनी सायर मॉनिटर लिजार्ट के लिए अच्छा नहीं था क्या आपने कभी किसी अजगर और मगर की लड़ाई देखी है वैसे तो पानी में होने वाली लड़ाई में मगर का कोई मुकाबला नहीं पर कभी कभी मगर अपनी इसी घमंड के कारण गलत जानवरों से भी बिढ़ जाता है इस वीडियो में अगर आप इन दो जानवरों की इस खतरनाक लड़ाई को देखेंगे तो आपको अजगर की ताकत का अंदाजा हो जाएगा ये दोनों जानवर एक दूसरे की बस एक गलती का इंतिजार कर रहे हैं तभी अचानक से अजगर वो एक गलती कर बैठता है और मगर के मुह के नजदीक चला जाता है जैसे ही वो मगर के मुह में अपने सिर रखने की कोशिस करता है मगर तुरंथ ही अजगर को अपने जबडों में जगड लेता है जिसके तुरंद बाद इन दोनों के बीच घमासान यूद शुरू हो जाता है अजगर अपने सरीर को मगर पर लपेट कर उसे काबू करने के पूरी कोशिस में है लेकिन मगर डट कर उसका मुकाबला करने से पीछे नहीं हट रहा यहां दोनों ही जानवर एक दूसरे को बराबर की टकर देने के पूरी कोशिस कर रहे है हाला कि थोड़ी देर बाद ही दोनों जानवर इस लड़ाई से बुरी तरह ठक जाते हैं और ये समझ जाते हैं कि इस लड़ाई का कोई अंजाम नहीं होगा और आखिरकार दोनों ने ही वापस जाने का फैसला किया एक अजगर के दात नहीं होते और ना ही उसमें जहर होता है लेकिन फिर भी बस अपने सरीर के जरिये एक अजगर सेर का भी सिकार करके उसे अपना खाना बना सकता है आप इस वीडियो में ही देख लीजिए यहाँ एक अजगर अपनी सरीर से हीरन को बुरी तरह से जकड़ा हुआ है हीरन के लिए अब इस अजगर के चंगुल से निकल पाना नाममकिन सा हो गया है अजगर बस किसी भी तरह हीरन का दम घोट कर उसे मारने की जद्द जहत कर रहा है हीरन आखरी तक अपनी सांस बचाय रखने के पूरी कोसिस करता रहा लेकिन इस खतरनाक अजगर से बेचारा हीरन कब तक लड़ सकता था अजगर की मजबूत पकड की वज़ा से हीरन की घोट घोट कर मौत हो गई अजगर हीरन को धीरे धीरे निगल रहा है अजगर अक्सर बड़े जानवरों को ही अपना सिकार बनाते हैं और कभी-कभी उनका सिकार इतना बड़ा होता है कि उसे निगलने मूने एक से दो दिन का भी समय लग जाता है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना न भूले साथ ही जाने से पहले चैनल को सस्क्राइब और बैल आइकन को भी दबाएं जिससे आने वाले आपको ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाएं जहिंद जय भारत